Hello friends, welcome to PG classes making way through shortcuts. तो इस समय की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आपके सामने, वो क्या न्यूज़ है, वो ये है कि Jkssb का Tentative Ex Calendar जो है वो आउट हो चुका है। एग्जाम जो है वो सबकी टेंटेटिव डेट आ चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हो नोटिस की डेट जो है वो अट्ठाईस पाँच को, मतलब आज ही नोटिस आया है। ठीक है, तो क्या नोटिस है, कब होगा एग्जाम, ये सारे आपके डाउट्स जो हैं वो सारे क्लियर होंगे। ठीक है, उसके बाद जो हमारा Current Affairs भी हमारा चल रहा है वो भी साथ साथ में हम लोग कवर करेंगे। तो देखते हैं आगे क्या है, कब एग्जाम है हमारा, कौन सा एग्जाम कब होगा। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन के लिए, Current Affairs के लिए, बाकी Jkssb के जो भी एग्जाम है उनके सिलेबस के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो कैलेंडर जो आ चुका है, यहाँ पे आपको शायद दिख रहा होगा जो फाइनेंस लिखा हुआ है हमारा। ठीक है, फाइनेंस डिपार्टमेंट में जो सब इंस्पेक्टर का पेपर है वो है हमारा सेकंड वीक ऑफ अक्टूबर को। ठीक है, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर का। उसके बाद ये जो फाइनेंस है ये सब इंस्पेक्टर यूटी के लिए और जूनियर स्टैटिकल असिस्टेंट और इलेक्शन असिस्टेंट इसका है, ये है अपना फाइनेंस का first week, first week of October में। उसके बाद जो अकाउंट्स असिस्टेंट फाइनेंस जो मेजर एग्जाम है वो है आपका फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में। ठीक है, फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर में ये टेंटेटिव डेट है। हो सकता है कोविड अगर इन केस बड़ा ज़्यादा राइज कर गया तो या कोई और सिचुएशन क्रिएट हो गई तो हो सकता है ये चेंज हो, हो जाए, लेकिन इस समय के इस समय क्या है जो Jkssb नोटिफिकेशन निकाली है वो है फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर को। ठीक है, तो जो है ये सारा पीडीएफ है मेरे पास, पीडीएफ जो है मैं अपने telegram channel पे डाल दूंगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Telegram, तो वहाँ जाके आपको हर एक का देख सकते हो कब कब कौन कौन सा एग्जाम है। जो मैं आपको बता दूँ कौन कौन सा, एक फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का कौन सा है फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर को है, जेई का एग्जाम है जो जेई सिविल का वो है फोर्थ वीक ऑफ अगस्त को, जो फाइनेंस सब इंस्पेक्टर का है वो है सेकंड वीक ऑफ अक्टूबर को, जो पटवारी का है वो भी अक्टूबर को है, और जो जूनियर असिस्टेंट का है वो सितंबर में है। ठीक है, तो बाकी आप नोटिफिकेशन पूरी खुद पढ़ लेना, वहाँ से आपको जो भी आपने फॉर्म भरा होगा उसके रिलेटेड आपको सब दिख जाएगा कौन से डिपार्टमेंट पे। ठीक है, तो बाकी हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना Current Affairs। तो कल ही मैंने आपको बताया था कि जो बी वी आर सुब्रमण्यम थे चीफ सेक्रेटरी, वो आ, क्या बन गए थे, officer on special duty commerce ministry में। ठीक है, तो अब हमारा न्यू चीफ सेक्रेटरी कौन बना है, न्यू चीफ सेक्रेटरी बना है हमारा आ, अरुण को, one second, new chief secretary बना है अरुण कुमार मेहता। ठीक है, ये कौन है, ये हमारे फाइनेंस कमिश्नर हैं और ये क्या बने हैं अभी हमारे अरुण कुमार मेहता जी क्या बने हैं, ये बने हैं हमारे new chief secretary B V R Subrahmanyam की जगह। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, who is the new CBI director. अब मैंने दो दिन पहले आपको पढ़ाया था सुबोध कुमार जायसवाल के बारे में, ठीक है, जो कि थे सीआईएसएफ चीफ नियुक्त हुए थे और इन्हीं को क्या बनाया गया है, कल ही ये बने हैं, क्या बनाया गया इनको, सीबीआई डायरेक्टर बनाया गया, किसको, सुबोध कुमार जायसवाल को। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, which country hosted the twelfth BRICS summit in a virtual format. ठीक है, तो किसने ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट जो है वो होस्ट की थी वर्चुअल फॉर्मेट, तो ये की थी रशिया ने। ठीक है, उसके बाद अगर पूछ सकते हैं कि थर्टींथ कौन करेगा, वो करेगा इंडिया।
ठीक है, इंडिया कब करेगा? 2021 में, जो कि होगा थर्टीन सेशन। और ब्रिक्स में कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं? ब्रिक्स में आती हैं हमारी पांच, जो कि है ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। और साउथ अफ्रीका कब हुई थी इसमें ऐड? 2010 में। पहले इसको क्या बुलाते थे? पहले इसको ब्रिक ही बोलते थे, इसमें साउथ अफ्रीका नहीं थी। 2010 में हमारी साउथ अफ्रीका इसमें ऐड हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has launched मुंह बंद रखो campaign to create awareness on cyber fraud. ठीक है, तो साइबर फ्रॉड पे जो कि आपको पता है आजकल काफ़ी सारे साइबर फ्रॉड हो रहे हैं, आपको ओटीपी मांगे जाते हैं, आपके पैसे निकल जाते हैं, बड़े सारे फ्रॉड हो रहे हैं। तो किस बैंक ने जो है अवेयरनेस क्रिएट की थी, क्या स्कीम, क्या उन्होंने कैंपेन लॉन्च की थी, मुंह बंद रखो, तो किस बैंक ने की थी? वो की थी आपके एचडीएफसी बैंक ने। नेक्स्ट है आपका, which country has got the hosting rights of the FIFA under seventeen women world cup 2022। Most important question है, FIFA world cup women world cup 2022, वो भी अंडर 17, तो किस कंट्री को मिला है? वो है हमारा इंडिया। ठीक है, नेक्स्ट है, what is the rank of India in business bribery risk of 2020। तो कितना रैंक है इंडिया का? इंडिया का रैंक है 77 आउट ऑफ 194। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडेक्स वाले क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। वैसे मैं आपके लिए एक अलग वीडियो लाऊंगा जिसमें मैं आपके लिए सारा इंडेक्स वाला जो होगा, जितने भी इंडेक्स होंगे इसमें इंडिया का जितना भी रैंक होगा वो मैं आपके लिए लेके आऊँगा। नेक्स्ट चलते हैं, who has been elected as the external auditor of inter parliament union, IPU जिसको बोलते हैं, Geneva for a three year term. ठीक है, ये हमारे अपने ही हैं कौन? जीसी मुर्मू जी, जो कि कौन थे? हमारे पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर थे, उसके बाद ये कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल थे, जनरल हैं, और ये क्या बनाया गया इनको? External auditor of inter parliament union Geneva for a three year term, तीन साल के लिए। ठीक है, याद रखना, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, who will who will be the new CEO of Amazon. ठीक है, अब न्यू सीईओ कौन बनेंगे अमेजॉन के और कब बनेंगे, कौन बनेंगे? एंडी जैसी जो है वो <clears throat> वो बनेंगे। और कब वो स्टार्ट होगा उनका पीरियड? उनका होगा फिफ्थ जुलाई को। तो आप मेरे को कमेंट करके बताना कि इस समय सीईओ कौन है उसके। ठीक है, तो क्या करते हैं ये, he currently runs the company's cloud computing business. ठीक है, यहाँ पे क्या है? क्लाउड कंप्यूटिंग बिजनेस। इस समय ये इसी डिपार्टमेंट में है, मतलब अमेजॉन में ही है, और ये क्लाउड कंप्यूटिंग बिजनेस डिपार्टमेंट जो है वो चलाते हैं। नेक्स्ट है आपका resonance consultancy consultancy report, according to this which Indian city has made to the list of 2021 world best cities. ठीक है, कौन सी सिटीज सिटी जो है इंडिया की वो 2021 की वर्ल्ड की बेस्ट सिटीज़ में आती है, वो कौन सी है? दिल्ली, जो कि आती है सिक्सटी सेकेंड नंबर पे। और फर्स्ट पे कौन सी है? यूनाइटेड किंगडम की लंदन जो है वो अपनी किस पे है? फर्स्ट पे है। ठीक है, किसके इंडेक्स पे? रेजोनेंस कंसल्टेंसी रिपोर्ट जो है उसकी बेसिस पे। नेक्स्ट है, directorate of revenue intelligence recently launched which operation to bust international drug racket. ठीक है, डायरेक्टोरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस ने कौन सा ऑपरेशन लॉन्च किया है रिसेंटली जो कि इंटरनेशनल ड्रग रैकेट को बस्ट करने के लिए, तो कौन सा है? कैलिप्सो। ठीक है, क्या नाम है इसका? कैलिप्सो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं सारे, ध्यान से पढ़ना इसको। आप पीडीएफ में आपको जो ये पीपीटी है वो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, वैसे आप अपना भी लिखते रहना, ठीक है, उससे आप एक बार लिखोगे तो आपको थोड़ा सा माइंड में रहता है। नेक्स्ट क्या है, ये उड़ीसा तो नहीं है, इसको छोड़ो। नेक्स्ट है Indian Railway collaborated with Indian School of Business for establishing a centre of excellence for artificial intelligence and data analysis at which railway zone. तो काफ़ी बड़ा सा क्वेश्चन है कि इंडियन रेलवे ने कोलैबोरेट किया है किसके साथ, इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के साथ, क्या बनाने के लिए, एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किसका, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और डाटा एनालिसिस का, किस रेलवे स्टेशन पे, किस रेलवे जोन में, ये है साउथ सेंट्रल रेलवे, ठीक है, साउथ सेंट्रल रेलवे जोन में, ठीक है, साउथ सेंट्रल रेलवे जोन में। तो इसका आंसर आप लिख लेना, ठीक है। यही है आपकी Current Affairs आज के लिए, इतना ही रखेंगे हम लोग Current Affairs. जल्दी जल्दी हम लोग 10 से 12 क्वेश्चन जो हैं वो हम लोग रोज़ पढ़ लेते हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आज की क्या थी मैं फिर से आपको एक बार बता देता हूँ। मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपकी यही थी कि टेंटेटिव डेट जो है वो आउट हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, जब मैं पीडीएफ आपको भेजूंगा आपको क्या करना है, आपको यहाँ से देखना है पहले डिपार्टमेंट। जैसे एक कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट है, जिसने इसका जूनियर सुपरवाइजर का फॉर्म भरा होगा कोऑपरेटिव डिपार्टमेंट, तो उस हिसाब से देखेगा कि किस डिस्ट्रिक्ट में मेरा आ रहा है और मेरा एग्जाम कब है, ठीक है। आप फाइनेंस वाला तो आप एक काम कर सकते हो, ऊपर जब मैं पीडीएफ भेजूंगा तो ऊपर सर्च ऑप्शन होगा, आपका जो डिपार्टमेंट है, जैसे आपने हेल्थ डिपार्टमेंट में भरा है तो आप हेल्थ सर्च कर सकते हो, जैसे ये हेल्थ एंड मेडिकल डिपार्टमेंट आप ये सर्च कर सकते हो। उसके बाद आपका जो वाला एग्जाम है उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में, ठीक है, तो वो आप देख सकते हो उसकी डेट कहाँ है, मैं पीडीएफ आपको भेज दूंगा, ठीक है। और वैसे जो मोटा मोटा एग्जाम मैंने आपको बता दिया कि फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का कब है हमारा एग्जाम, फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर को है। उसके बाद हमारा फाइनेंस का सब इंस्पेक्टर का एग्जाम कब है, सब इंस्पेक्टर है सेकेंड वीक ऑफ अक्टूबर को। और कुछ एग्जाम्स जो हैं वो हैं जूनियर स्टैटिकल का जैसे है वो है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर को, ठीक है। उसके बाद जो है आपका फाइनेंस सब इंस्पेक्टर का जम्मू डिवीजन का वो कब है आपका, again second week of October को। कुछ फिर जूनियर रिसर्च असिस्टेंट और junior assistant, junior legal assistant जो भी हैं वो सारे एग्जाम आपको यहाँ पे डेट आपको मिल जाएगी। और ये टेंटेटिव डेट है, चेंज हो सकती है, ऐसा नहीं है कि यही डेट रहेगी, वो कोविड पे डिपेंड करेगा, लेकिन एक डेट उन्होंने निकाल दी है। तो यही आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी, मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इस समय आपके लिए। तो तैयारी अपनी जो है वो स्टार्ट कर दें, अगर जिसने नहीं भी किया, कुछ बच्चे पूछ रहे थे कल मेरे को कि सर हमने तैयारी अभी स्टार्ट नहीं किया तो अभी करेंगे तो हो जाएगा क्या, अभी आपके पास काफ़ी मंथ्स पड़े हैं, ठीक है, तो तैयारी आप अभी भी स्टार्ट करोगे तब भी आपके पास काफ़ी मंथ है, आप लोग पूरा सिलेबस विद रिवीजन अच्छी तरह से कवर कर सकते हो, ठीक है। तो आज के लिए इतना रखेंगे, वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे, तो आपका वीडियो ध्यान से देखना, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करना। तो आज के लिए इतना रखते हैं, गुड लक, थैंक यू।